हेलो फ्रेंड्स इस्टडी क्लासेस की यूटूब चैनल में एक बार फिर से आप सुरीनों का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं फ्रेंड्स आज हम लोग सिंपल इसकेल का जो लास्ट टाइफ है फोर्थ टाइफ है उसे हम लोग पढ़ेंगे सिंपल इसकेल का जो फोर्थ टाइफ ड्राइंग आता है उसे इस चार्ट पेपर पर ड्रा करके आप लोगों को बताएंगे इसके पहले हमने Simple Scale का तीन वीडियो बनाया है जिसको यदि आप लोग अभी नहीं देखे हैं तो आप लोग उसको जा कर देख लिजें क्योंकि जो हमारा जो पहले का तीन वीडियो है इसमें basic concepts से लेकर के आपको बताया है कि कैसे कोई भी जो हमारा digit दिया रहेगा ड्राइंग करने के लिए उसे हम कैसे मीटर से सेंटी मीटर में सेंटी मीटर से डेसी मीटर में कैसे कनवार्ट करेंगे तो बहुत सी interesting वीडियो है पहले का जो वीडियो है और ये Simple Scale का आज last type है इसके बाद हम लोग diagonal skill को discuss करेंगे तो चलिए time को ध्यान में रखते हुए हम लोग आज इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं हमें यहाँ पर question दिया है एक सरल मापनी की रचना करें जिसका RF दिया है इकल आर्याफ इकल टू ओन अफान 400 दिया है यहाँ एक सरल मापनी यहाँ पर बोल दिया है एक सरल मापनी की रचना करें जिसकी RF दे दिया है और जिसमें अधिक्तम 60 मीटर तक मापा जा सके यहाँ इस मापनी के द्वारा अधिक्तम 60 मीटर तक की दूरी को मेजर किया सकता है और मापनी बनाकर उस पर 44 मेटर, यानी 44 मेटर की दूरी हमें क्या करना है, प्रदर्सीट करना है सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इहाँ पर हमें क्या मिल गया है RF मिल चुका है, RF दे दिया हमें कितना RF equal to, हमें ग्यात है, one upon four hundred RF की कोई units नहीं होती है ना तो centimeter में होता है ना तो meter में होता है RF का मतलब dimension less RF की value होती है RF का value हमें दे दिया है one of one 400 अब हम क्या क्यात करेंगे तो सबसे पहले हम कोई भी drawing बनाते हैं उसमें RF निकालते हैं उसके बाद हम length of skin निकालते हैं RF का मतलब का होता है representative fraction या निरूपक भीन RF निकालने के बाद हम तब निकालते हैं LOS यानि length of scale तो LOS निकालने के लिए हम क्या करेंगे LOS निकालने के लिए LOS निकालने का जो हमारा formula होता है उता है RF into मापनी द्वारा मापी जा सकने वाला अधिक्तम दूरी या English में बोलें तो बोलते हैं maximum length मापनी द्वारा मापी जा सकने वाली अधिक्तम दूरी तो RF हमें कितना प्राप्त है RF हमें पता है कि 1 upon 400 यहाँ पर दिया है और मापनी द्वारा मापी जा सकने वाले अधिक्तम दूरी कितनी है तो यह दिया है question में जिस मापनी को आप ड्रा करेंगे उससे अधिक्तम 60 मीटर तक की दूरी मापी जा सकती है तो ही हमारा जो हो जाएगा 60 मीटर maximum length हो जाएगा चुकि यह मीटर में है इसे हम किस में convert करेंगे ड्राइंग में कोई भी चीज होता है उसे हम cm में यह लें था फिसकेल निकालते समय उसे cm में convert करेंगे तो 60 मीटर को मीटर को cm में convert करेंगे तो हमें पता है कि एक मीटर में कितना होता है 100 cm होता है अब यहाँ पर 2 0 से 2 0 cancel out हो जाएगा उसके पाद 4 से हम 60 में क्या करेंगे भाग देंगे तो 4 1 4 और 15 6ुक का 60 याँ लें था फिसकेल की बैलू हमें कितना पराप्त हो गया 15 cm लें था फिसकेल का बैलू हमें पराप्त हो गया इस तरह से हमें लें था फिसकेल और आरिया दूनों का बैलू मिल गया है अब हम 15 cm की एक scale ड्राय करेंगे और इस scale पर हम क्या करेंगे 44 मीटर की दूरी को परदासित करेंगे तो चलिए देखते हैं आगे का process अब हम इहाँ पर क्या करेंगे एक 15 cm का एक scale ड्रा करेंगे 15 cm का एक scale ड्रा करेंगे इसकी कुछ हम height भी लेते हैं इसकी height हम कितने लेंगे तो simple scale लिए होता है उसमें हम 15-20 mm की इस scale की height लेते हैं और यदि diagonal scale पढ़ेंगे तो उसमें कितने लेते हैं 20-25 mm की हम इस scale की height लेते हैं तो हम यहाँ क्या हो जाएंगे 20 mm ऊपर बढ़ जाएंगे 20 mm इस scale की हम मोटाई लेंगे 20 mm परफेंडिकुलर इस scale की हम मोटाई लेंगे हम क्या करते हैं अब इसे हम एक box में बंद करते हैं नहीं हम एक scale यहाँ पर ड्रा कर लिए जिस scale की कितनी है मोटाई कितनी है वह 20 mm लेंगे आप 15 mm भी ले सकते हैं 15-20 mm के बीच simple scale की जो मोटाई है उसे हम लेते हैं अब क्या करेंगे इस starting point से इस starting वाले point से यहनी noon code पर यहनी 90 degree से कम angle पर हम क्या करेंगे यहाँ पर यहाँ लाइन ड्रा करेंगे 90 degree से कम angle पर यहाँ पर लाइन ड्रा करेंगे उसके बाद अब आगे का जो हमारा process होगा वहा question में दिव हुए जो हमारा value दिया रहेगा उसकी अधार पर हम इस line को क्या करेंगे divide करेंगे और इस line पर divide जो करेंगे उसी के अंसार इस हम scale को भी कितने भागों में बाटना है question के अंसार में पता चल जाता है तो हमें question में दिया है एक सरल मापनी की रचना करें जिसका आर्या फितना दिया है और जिससे अधिक्तम 60 मेटर की दूरी मापी जा सके 60 मेटर का मतलब है अब इस 60 मेटर को हम ऐसे भागों में divide करेंगे कि जिससे हम इस scale पर अपने जो प्रदसित करने वाली हमें जो value दी गए उसे हम आसाने से प्रदसित कर सकें तो 10 के गुलज में हम 60 को बाटेंगे तो 10 के गुलज में हम 60 को यदि बाटेंगे तो 10 के 60 यहनि 6 बार में जाता है तो इससे हमें पता चलेगा कि जो हमारा scale होगा इस scale को हम 6 वरावर भागों में यदि बाट दें तो क्या हो जाएगा हमें आसानी से साथ मीटर की दूरी इस मापनी पर प्रदर्शित कर सकते हैं तो चलिए चलते हैं इस स्केल को हम छे बरावर भागों में डिवाइड करते हैं अब 6 बरावर भागों में डिवाइड करने के लिए आप लोग कैसे डिवाइड करेंगे तो इसे डिवाइड करने के लिए आप लोग कमपास उठाएंगे और उस कमपास में कोई भी दूरी लेकरके 10 mm, 15 mm या 5 mm या जिससे आप आर्क लगा सकते हैं आप उसमें 10 mm या 15 mm या 5 mm की डिस्टेंस ले लेंगे आर्क में उस आर्क को यहां पर रखेंगे आर्क की नोग को और पैंसिल और नोग को इसे हम क्या करेंगे डिवाइड करेंगे कुछ एक निश्चित दूरी लेकर के जिसमाली जी हम पहला आर्क यहां पर लगाते हैं ओही दूरी ले करके फिर दूसरा आर्क हम यहां पर अपने फिर क्या करें के कमपास को रखेंगे और ओही दूरी ले करके दूसरा आर्क लाएंगे फिर कमपास को हम यहां पर रखेंगे और तिसरा डिस्टेंस यहां पर लगाएंगे फिर अगला चौथा हो जाएगा फिर पाँचमा एंड छठा इस तरह से हम अपने इस लाइन को छे बराबर भागों में क्या करेंगे आर्क से कमपास से आर्क लगाएंगे अब इस एंड वाले पॉइंट को अब इसी के पैरलल चुकि हम जब ड्राइंग खिचेंगे तो हम मीनी ड्राफ्टर एंड के सहाथा से ड्राइंग खिचेंगे हमारा पास इसमें ड्राइंग नहीं है क्योंकि दोस्तों मैं बाहर हूँ घर पर नहीं हूँ घर पर हमारा एंड छूट गया है तो हम अपने जो हमें यह लाइन खीचेंगे इसी के पैरलल यहां से हम फिर से एक लाइन खीचेंगे जो हमारा स्केल पर जाएगा इसी के पैरलल फिर तीसरे पॉइंट से आगे बढ़ेंगे पुना इसी के पैरलल चौथे पॉइंट से फिर इसी के पैरलल तीसरे पॉइंट से फिर इसी के पैरलल दूसरे पॉइंट से हम आगे बढ़ेंगे अब क्या करेंगे अब जिस point पर हम हमारा AR scale पर मिला हुआ है उसी point से क्या करेंगे हम parallel उपर की तरफ लाइने खीचेंगे इस scale को 6 बरावर भागों में बाटने के लिए parallel हम उपर मिला देंगे इसे सबी को parallel उपर मिलाते चले जाएंगे इस तरह से हमारा जो scale होगा 6 बरावर भागों में क्या होगा divide हो जाएगा और इसकी जब numbering हम करेंगे और numbering कहां से start करेंगे तो numbering जो हमारा होगा वह इहां से start होगा अब आप लोग पूछेंगे इहां से क्यों start होगा क्योंकि यहां से हम start करेंगे तभी जो होगा हमारा यहां तक कितना हो जाएगा 50 मीटर हो जाएगा और इस वाले distance को पुना हम 10 बरावर भागों में divide करेंगे जिससे हमें 44 मीटर की दूरी हमें प्रदसित करनी है तो 40 मीटर की जो आगे वाली की दूरी होगी इस बाक्स को हम 10 बरावर भागों में divide करने की बाद जो 4 मीटर की दूरी होगी इस बाक्स में क्या करेंगे प्रदसित करेंगे इसलिए हम यहां से 0 से start करते हैं तो यहां हो जाएगा हमारा 0 1 2 3 4 and 5 ठीक 0 1 2 3 4 5 अब इस मापनी पर हम कैसे आप location कर सकते हैं कि इस मापनी पर कैसे हम 60 मीटर की maximum दूरी प्रदसित कर सकते हैं तो आप लोग देखिए यह से माल लिजे हम इस मापनी पर 60 मीटर की दूरी प्रदसित करना चाहते हैं तो हमारा कितना हो जगा यहां से यहां तक का यह 0 होगा सरी यह 0 होगा यह 10 होगा 20 30 40 50 यहां से हम इस मापनी को numbering कर दिये 0, 10 मीटर, 20 मीटर, 30, 40 और 50 मीटर यह तो हम यहां से प्रदस्ट किये लेकिन इसके बाद वाले यह जो हमारा box बचा है इसको हम क्या करेंगे अब 10 बराबर भागों में डिवाइट करेंगे जिसके एक भाग का मान कितना होगा एक मीटर होगा तो 50 मीटर ही हो गया और 10 मीटर ही हमारा हो गया इस तरह से हम 60 मीटर की दूरी इस पर प्रदस्ट कर सकते हैं अब इसको 10 बरावर भागों में बाटने के लिए पुना हम क्या करेंगे पुना हम इस पॉइंट से इसी वाले पॉइंट से 90 डिग्री से कम एंगल पर एक पुना लाइन खीचेंगे और अब हम चुकि हमें इस बाक्स को 10 बागों में डिवाइट करना है तो इस लाइन पर हम 5, 6, 7, 8, 9, 10 दस बरावर आर्क लगाने गवाद लाश्ट वाला जो आर्क होगा इसको हम इस वाले पॉइंट से मिलाएंगे 1 और इसी के पहले क्या करेंगे हम दूसरे वाले आर्क से पुना आगे बढ़ेंगे 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 इस तरह समरा क्या हुगा अब ये वाला जो हमारा बाक्स है 10 बरावर भागों में डिवाइड हो जागा 10 बरावर भागों में डिवाइड हो गया तिससे हमारा क्या हुगा यानि एक भाग का जो बैलू होगा वह हमें प्राप्त होगा एक मीटर की इस एक भाग की बैलू एक मीटर हमें मिल जाएगा और इधर का जो हमारा बैलू मिला हुगा है एक भाग का बैलू कितना है 10 मीटर का है और इसी दस मीटर वाले वाक्स को हम एक एक मीटर में दस बरावर भागों में बाड़ दिये हैं इस तरह से अब हमें क्या हुगा अब हम इसका नम्बर इंहास करेंगे 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10 यह भी हमारा क्या हुगा यह भी मीटर में हमारा दूरी मिला और यह भी हमारा क्या हुगा मीटर में यह भी दूरी हमें मीटर में ही मिला है लेकिन एक बाक्स की लंबाई कितनी है 10 मीटर है और इस एक बाक्स की लंबाई 1 मीटर है क्योंकि जो 10 मीटर वाला हमें बाक्स था उस बाक्स को हम 10 बरावर भागों में बाड़ दिया है इसलिए एक भाग का लंबाई जो होगा वह एक मीटर होगा अब इस मापनी पर हम आसानी से क्या कर सकते हैं 44 मीटर की दूरी प्रदसित कर सकते हैं जैसे कि क्यिस्चन में दिया है साथ मीटर तक मापा जा सके उस मापनी के दूरा और मापनी बनाकर उस पर 44 मीटर की दूरी दर्स आईए तो इसके हमें 44 मीटर की दूरी दर्स आनी है तो कैसे दर्स आएंगे तो 0, 10, 20, 30 and 40 40 मीटर तो यहां से यहां तक की दूरी हो जाएगी और 4 मीटर हो रहो हमें आगे बढ़ना है तो 1, 2, 3, 4 यहां से हम क्या करेंगे जो हमारा पैरलल उपर गया है लाइन यह हमारा क्या हो जाएगा 4 मीटर का हो जाएगा और 40 मीटर वाले जो हमारा पॉइंट है यहां से हम उपर ऐसे निसान लगा लेंगे तो यहां से यहां तक की जो हमारी दूरी हो जाएगी वह कितनी होगी 44 मीटर की दूरी हमें मिल जाएगी इसे आप लोग ऐसे नहीं छोड़ेंगे इसे जो हमारा होता है इसे arrow बनाना होता है और इस arrow का जो अनुपात होता है 1 अनुपाते 3 का होता है 1 अनुपाते 3 यानि लंबाई इसका ज्यादा होगा और जो इसकी हाइट होगी एक कम होगी ऐसे आप लोग इहाँ पर arrow लगाएंगे और यहां पर आप लोगों को लिखना पड़ेगा फूटी फूर मीटर और नीचे क्या लिखना होगा नीचे आप लोगो क्या लिखना होगा यहां पर नीचे लिखना होगा कि स्केल की लंबाई केतने है यानि यल ओयस को भी प्रदसित करना होता है नीचे आपको यलोयस भी प्रदसित करना होता है तो यहां पर आप लोग यलोयस को प्रदसित कर देंगे जो हमारा यलोयस की लंबाई है वह कितना मिला है यलोयस इकल टू 15 cm इस तरह से हमारी स्केल यहां पर बनके तयार हुआ जो सिम्पल स्केल का ड्राइंग था आपको यहां पर लिखना पड़ेगा आर्याफ इकल टू 1 अपान 400 आर्याफ 1 अपान 400 एंड यलोयस 15 cm और इस मापनी पर हमें कितनी दूरी प्रदसित करनी थी तो 44 मीटर की डिश्टेंस प्रदसित करनी थी ती इस तरह से यह था सिम्पल स्केल का जो फौर्थ टाइफ हमारा था आज के इस वीडियो में समाप्त हो गया अब हम लोग अगले वाले वीडियो में पढ़ेंगे कि डाइगउनल स्केल क्या होता है और डाइगउनल स्केल को कैसे चाट पेपर पर ड्रा करते हैं, तो फ्रेंडस आप लोगों के यई वीडियो कैसा लगा आप इसे कमेंट में जरूरू बता हैं, और वीडियो अच्छा लगो तो बिल्स तो ज़्यादा ज़्यादा सेयर करने की कोसिस करिएगा, Thank you friends, मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैवारत